दोस्तों क्या आपको पता है कैलसियम की कमी से कौन कौन सी प्रवलम होती हैं और कैलसियम की कमी को पूरा करने के लिए कौन से फूड खाएं और कैलसियम को पूरा करने के लिए कौन सी टेवलेट का यूज़ करना चाहिए ये जानने के लिए वीडियो लास्त जरूर देखें और जो लोग हमारी चैनल पर नहीं हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दवा दें ताकि कोई भी हल्थ की वीडियो आपसे मिस न हो सके दोस्तो कैलसियम सरीर के लिए बहुत जरूरी होता है ये हड़ियों को मजबूती देने के साथ नाखुन और दातों के लिए भी अच्छा होता है कैलसियम मसल्स नर्वस और हार्मोन फंक्शन के लिए जरूरी होता है इससे दातों को मजबूत बनाए रखा जा सकता है कैलसिय की कमी से हाथ पेरों में दर्द की समस्या सुरू हो जाती है πिर only कमी से सरीग में मसरज फंक्शन और एणर्जी प्रोडक्षन में कमी आती है यही वज़य है कि इंसान बिना काम कि यही धका हुआ महसुस करता है कैलिसम कि कमी से सरीर में जंजना excited की समस्या होने लगती है ऐसे में nervous system के function पर बुरा असर पड़ता है इस condition में patient को हाथ पैर में जंजना हट और सुन महसुस होने लगती है अगर आपके सरीर में कैलिसम की कमी है तो हडियों से जुड़ी Osteoporesis या Osteopenia जैसे बीमारी हो सकती है इससे हड़ियां कमजोर और खोगली हो जाती है कैलसम की कमी से हैलिोसनेशन की समस्य हो सकती है कैलसम की कमी से मूर और भावनाव पर बुरा असाट डालती है केलसियम की कमी से मूर में बदलाव, चरचड़ापन, चिंता या डिप्रेशन की प्रवलम होने लगती हैं इन सभी प्रवलम से बचने के लिए आपको अपनी डायेट में केलसियम रिच फूड को सामिल करें आप डायेट में दूद, दही, बीज, सोय दूद, पनीर, बादाम, बीन्स और दाले, मचली, सेब, अंजी, पत्तेदार साग, रूबर्ब, संत्रा, कीबी, इस्ट्रोबेरी, केले आदी का सिवन करें और अगर आप केलसियम कमी को पूरा करने के लिए टेबलेट यूज़ करना चाते हैं, तो आप और श्टो केलसियम टेबलेट का यूज़ कर सकते हैं, इस टेबलेट का यूज़ आपको एक टेबलेट रोज, खाना खाने के बाद, दूद या पानी के साथ करना है दोस्तो अगर आप और्ष्टो केलस्यम टेबलेट का सेवर करते हैं तो आपके सरीर की केलस्यम की कमी पूरी हो जाएगी और आपके हट्टियां मजबूत हो जाएगी दोस्तो इस वीडियो में सतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अगर यह वीडियो आपको अच्छे लगी है तो वीडियो को लाइक सेव और चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन दबा दे ताकि कोई भी हेल्थ की वीडियो आपसे मिसना हो सके और अगर आपको हेल्थ रेरेटेड कोई भी जानकारी चाहिए तो आप हमसे इस्टेग्राम पर आकर बात कर सकते हैं इस्टेग्राम के लिंक में वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा